नमस्कार साथियों, मैं आपका मित्र AsheeshTayal WCL संवाद की इस कड़ी में आपको मिलवाने जा रहा हूं Western Coalfields Limited के लीगल विभाग के HOD Shrimati Medha Hardas जी से। मैम, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार मैम। हमारे WCL परिवार के सदस्यों को बताएं कि लीगल विभाग द्वारा क्या कार्य संपादित किए जाते हैं। साथ ही यह भी बताइए कि कंपनी के विकास में इस विभाग की क्या भूमिका है।
लीगल विभाग जो है हर कंपनी में, it's a backbone of the company, क्योंकि कोई भी कार्य रूल्स के बाहर ना होना चाहिए, ये केयर लेते हैं। हर एक कंपनी की अपनी एक कार्य प्रणाली होती है। इसमें Legal Department का जो भी कार्य है ये to protect the interest of the company, to advise. Basically the work of Legal Department is advisory function. Court cases होते हैं तो कोर्ट केसेस हम कंपनी के लिए डिफेंड करते हैं, कंपनी का इंटरेस्ट। हमारे पैनल एडवोकेट्स हमारे कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं वेरियस कोर्ट्स के सामने। कहीं भी अगर एग्रीमेंट्स हो रहे हैं कंपनी की तरफ से, बाहर पार्टी से, कॉन्ट्रैक्टर से, कहीं भी एमओयूज हो रहे हैं तो उसका लीगल वेटिंग, लीगल वेटिंग इसलिए होता है कि आगे जाके कहीं डिस्प्यूट हुआ तो हमारी कंपनी का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट किया जाए। बाकी legal opinions in day to day function, bidder ने बीड भरा है, कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं तो उसमें whether those documents should be accepted और not accepted, where it is wrong, company के जो टेंडर नोटिसेस होते हैं उसके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या बोलते हैं, एग्रीमेंट के टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है, वो बहुत बार interpretation of the terms and conditions है तब फाइल्स रेफर होती है और सारे डिपार्टमेंट्स की रेफर होती है। Legal Department की कंपनी के विकास के लिए यही है कि देखिए, ये तो रूल है कि जहाँ डिस्प्यूट्स कम वहाँ प्रोग्रेस ज़्यादा। हम घर भी बोलते हैं कि हाँ शांति कहाँ होगी जहाँ डिस्प्यूट्स नहीं होंगे। एक प्रोफाइलैक्टिक जैसा डॉक्टर कोई दवा देता है वैसे Legal Department ऑलवेज कोई भी एग्रीमेंट वेट करता है। वेटिंग जो बोलते हैं कि ये ठीक है कि नहीं, कहीं गलत हो गया तो कॉन्ट्रैक्टर को या अपोजिट पार्टी को कोई चांस ना मिले कि डिस्प्यूट खड़ा कर दे। सुचारू रूप से अगर ये सब काम किया जाए तो डिस्प्यूट्स कम होते हैं, एक्सपेंडिचर कम होता है, फोकस जो रहता है वो प्रोडक्शन पे रहता है, तो नेचुरली काम शांति से होता है, कहीं मतलब बीच में रुकावटें नहीं आती है। कंपनी के हित में मेजर रोल रहता है।
मैम, आपने हमें बताया कि कंपनी का लीगल विभाग अन्य विभागों को लीगल ओपिनियन भी प्रदान करता है। अपने कर्मियों के बीच लीगल अवेयरनेस के लिए WCL ने कौन से मुख्य कदम उठाए हैं?
संबंधित अधिकारियों के लिए अलग-अलग टाइप्स के ट्रेनिंग्स रखते हैं, वर्कशॉप्स रखते हैं। This is a great support from our company. Executive काम कर रहा है तो उसको अवेयर करने के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं। कॉन्फ्रेंसेस जो होती है उसमें हमारे पैनल एडवोकेट्स बहुत ही अच्छे से उनको कोई इशू समझा देते कि नेक्स्ट केस में वो मिस्टेक होती नहीं, तो naturally it reduces the litigation. बाकी सब्सिडरी के साथ नॉलेज शेयरिंग करके एक प्रोग्राम होता है, कोई ना कोई टॉपिक लेके एजुकेट किया जाता है। नया ये एक चालू किया है ई ऑफिस द्वारा सारे ऑफिसर्स को, सारे डिपार्टमेंट्स को, कोई एक इम्पॉर्टेंट कोई जजमेंट हो जाता है सुप्रीम कोर्ट का चाहे हाई कोर्ट का, कोई इशू जो कि अपने कंपनी के फेवर में हुआ है, व्हाट कोर्ट सेज, ये हेड में वो जजमेंट हम शेयर करते हैं। काफ़ी आगे की उनकी जो डे टू डे वर्किंग में यूटिलाइज कर सकते हैं, तो काम जो है वो बड़ा प्लान्ड और सुचारू रूप से होता है, स्मूथली होता है। उसमें एक विधि का पुस्तक करके भी निकला है, उसमें भी हम जो WCL का वर्किंग है उसमें जो रिक्वायरमेंट रहती है, मतलब कायदे कानून की में एडवाइसेस रहती है, आर्टिकल्स होते हैं, ये भी हम लोग शेयर करते हैं। हर एक एंगल से हम यही चाहते हैं कि नॉलेज शेयरिंग हो, एजुकेट हो हमारे एग्जीक्यूटिव और उनके day to day working pattern में उनको वो यूजफुल रहे।
मैम, लीगल विभाग द्वारा कंपनी के केसेस को लड़ने की क्या पद्धति इस्तेमाल की जाती है? हमारी कंपनी के फेवर में लीगल केसेस का क्या रेशो है?
कानून में जो भी सीपीसी मतलब सिविल प्रोसीजर कोड होता है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड होता है, हर एक एक्ट का एक रूल्स एंड रेगुलेशंस कोड रहता है जो पद्धति दी गई है। लेकिन ऑफिस का वर्किंग जो भी कर रहे हैं तो जब भी केस आती है, नोटिस आती है, तो it is obvious to represent before the court. Approval लेते हैं कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से कि ऐसा ऐसा केस आया है, नोटिस मिला है, उसको पहले केस को एग्जामिन करते हैं, उसमें बेसिक लॉ पॉइंट्स क्या है देखते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि वो केस किसी कोर्ट के सामने मेंटेनेबल नहीं होती, फॉर वांट ऑफ ज्यूरिसडिक्शन बोलो, for want of any rule बोलो या लिमिटेशन पॉइंट बोलो, देर आर डिफरेंट हेड्स। तो सबसे पहले तो हम बोलते हैं कि ये ऑब्जेक्शन भी रेज करना है और अकॉर्डिंगली हम हमारे जो एक्सपर्टीज़ के हिसाब से हम पैनल एडवोकेट्स को अपॉइंट करते हैं, एज पर प्रोसीजर वकालतनामा वगैरह भेजते हैं और फिर कॉन्फ्रेंस होती है। कॉन्फ्रेंस में सारे मुद्दे डिस्कस किए जाते हैं कि हम, हमारे रूल्स और रेगुलेशंस क्या है, गाइडलाइंस क्या है। बहुत बार मिनिस्ट्री के रहते हैं, बहुत बार एक्ट में दिया रहता है, बहुत बार कुछ जजमेंट्स हुए रहते हैं जो कि WCL के फेवर में होते हैं। देखिए, केस तो कोई भी डाल सकता है, वो सच्ची है या झूठी है ये लॉ फ्रेमवर्क में बैठती है कि नहीं वो एग्जामिन करके एडवोकेट के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं कोर्ट में। जैसे हमारी गाइडलाइन है, रूल्स है या पॉलिसी है, जहाँ कोई इंटरफियर कर रहा है, कोई कोर्ट ने अगेंस्ट ऑर्डर दे दिया, तो हम फिर उसको चैलेंज करते हैं, क्योंकि हम जो कार्य प्रणाली में ये जो रूल्स बने हैं या गाइडलाइंस बनी है वो प्रोटेक्ट करना और मतलब यूनिफॉर्मिटी चाहिए। कोई भी केस डिसाइड करने के लिए एक समानता होनी चाहिए, तो इसलिए फिर हम कोर्ट में जाते हैं। देखिए, कोर्ट को इंटरप्रेट करना पड़ता है कि केस हमारी क्या है और उसकी क्या है, तो हम रूल फ्रेमवर्क में बिठा के we convince to the court through our advocates to defend the interest of the company. If need be, हो सकता है कुछ ऑर्डर्स हमारे अगेंस्ट जाते हैं तो हम सुप्रीम कोर्ट तक के लड़ते हैं, और सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे मैटर जीते हैं हम लोगों ने। और हमारा रेशो जो है आप बोल रहे हैं तो हमारा मोर देन 80% सक्सेस रेट है।
मैम, LIS के बारे में हमारे WCL परिवार के सदस्यों को विस्तार से बताएं।
Abbreviations of legal information system है। स्मूथ वर्किंग के लिए एक सिस्टम बना है। बेसिकली होता है टाइप ऑफ केस, उसमें टाइप ऑफ केस में सॉर्टिंग होता है कोर्ट के हिसाब से, एरिया के पर्टेनिंग या डिपार्टमेंट का वो सॉर्टिंग होता है। एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट बोलिए, जैसे सॉफ्टवेयर से, मतलब एट ए टाइम सारे एरिया के लोग भी LIS system में आपकी केस की एंट्री कर सकते हैं। I am proud to से कि this initiative has been taken by the Legal Department of WCL। और वो सिस्टम हमने इंट्रोड्यूस करने के बाद काफ़ी चर्चा हुई और सारी ही सब्सिडरीज फिर इन्वॉल्व हो गए और सबने ही कोल इंडिया लेवल तक के अप्रूव कर दिया। उसमें होता यह है कि टाइम बचता है, टाइमली जब केस का इनपुट हो जाता है तो रेगुलर फॉलोअप भी रहता है, Legal Department से भी होता है, हर एक एरिया से डीलिंग एग्जीक्यूटिव से भी होता है, डबल एंट्री होती नहीं है और correct figure of the cases पता चलता है। और एक डाटा अपना जो है Legal Department का, नॉट ओनली मतलब pertaining to HQ but all areas, वो एक जगह मिलता है।
मैम, हमारी कंपनी से संबंधित केसेस को किन कोर्ट्स में लड़ा जाता है?
किन कोर्ट्स में? देखिए, जो कोर्ट्स होते हैं हर एक डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस पे होते हैं, तालुका प्लेसेस में भी होते हैं, सिटीज़ में होते हैं, मेट्रोज में होते हैं। तो there are different types of courts. और WCL दो प्रदेशों में बटा है, एक तो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो इसलिए ज्यूरिसडिक्शन पॉइंट ऑफ व्यू हमारे तीन एरियाज है, कनान, पेंच, पाथाखेड़ा। वो ज्यूरिसडिक्शन होता है मध्य प्रदेश कोर्ट में। छिंदवाड़ा, ये भोपाल, जबलपुर होता है। एपेलेट कोर्ट जो है हमारा, वहाँ हाई कोर्ट है जबलपुर। तो सारे मध्य प्रदेश के जितने केसेस है वो वही कोर्ट में चलते हैं और फिर हाई कोर्ट जबलपुर में चलते हैं। उसके आगे भी अगर करना है तो सुप्रीम कोर्ट। और ये महाराष्ट्र का जो है, महाराष्ट्र में हमारे जितने भी एरियाज है, चंद्रपुर, माजरी, बल्लारपुर क्षेत्र, ये अपने अपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में होते हैं। सिविल जज, junior division, senior division, based on your type of case वो कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन अलग-अलग होता है। यहाँ नागपुर के हाई कोर्ट के सामने भी होता है। नया कंपनी एक्ट के अंडर भी होते हैं केसेस, वो एनसीएलटी में होते हैं। एनसीएलटी दिल्ली में है, एनसीएलटी हैदराबाद में है, वहाँ भी केसेस होते हैं हमारे। आपका subject of the case jurisdiction अलग अलग अथॉरिटीज़ जो होते हैं, स्टैट्यूटरी अथॉरिटीज़ बोलते हैं। कभी सीजीआईटी है तो स्पेशल ट्रिब्यूनल है, अभी हमारा कोल बेयरिंग एक्ट के अंडर स्पेशल ट्रिब्यूनल है, वो हमारा नागपुर में भी है, उधर मध्य प्रदेश में भी है। और ये देखा जाता है कि नया एक्ट आया तो स्टैट्यूटरी अथॉरिटी अपॉइंट होती है। पहले नंबर ऑफ कोर्ट्स कम थे, अभी जितने एक्ट्स नए नए आए हैं नंबर ऑफ कोर्ट्स भी बढ़ते गए हैं।
मैम, कंपनी में लिटिगेशन के मामलों को कम से कम करने की दिशा में WCL द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं?
सबसे पहले देखिए कि precaution is always better than cure. तो हम लोगों ने अपने कुछ एग्रीमेंट्स के क्लॉजेस है, एमओयू के क्लॉजेस है, वो हम जब लीगल वेटिंग करते हैं तभी एडवाइस कर देते हैं। मतलब केस अगर किसी ने डाला तो भी हमारा डिफेंस स्ट्रांग रहता है। रिडक्शन ऑफ केसेस के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। कुछ मामले रहते हैं कि नहीं ये तो बनेगा ही नहीं, तो वैसे हम एडवाइस करते हैं मैनेजमेंट को। जैसे ग्रेजुटी केसेस है, उसमें काफ़ी कुछ चेंजेस हुए हैं कि रिटायर्ड लोग रहते हैं जहाँ थर्टी डेज के पहले उनकी ग्रेजुटी जमा हो जाना चाहिए, मतलब from the date of their so. तो हमने वैसे सर्कुलर निकाला है, रिड्रेसल फोरम जो है, अल्टरनेट मतलब कोर्ट में ना जाके लोक अदालत में, तो इसमें हाई कोर्ट से हमको नोटिस आती है कि आप मीटिंग है, आप आइए, आपके कितने केसेस है। फिर हम वेरियस जो डीलिंग ऑफिसर्स रहते हैं स्पेशली लैंड के केसेस में, कि उनको बोलते हैं कि देखिए अगर जो केस नहीं स्टैंड नहीं हो सकता कोर्ट में तो हम प्री लिटिगेशन मीट करते हैं। उसमें हमारे साथ हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार लोग भी आते हैं। हम लोग लैंड ओनर्स को एट ए टाइम बुला लेते हैं, उनको एजुकेट करते हैं कि भाई आप ये केस लड़ रहे हैं लेकिन ये रूल फ्रेमवर्क में नहीं है, आप कितने भी साल लड़ेंगे तो भी आपको उसका आउटकम कुछ मिलने वाला नहीं। जो भी कन्वर्सेशन उनके लोकल लैंग्वेज में करके उनको एजुकेट करते हैं। फिर बहुत सारे उसमें हमने केसेस डिस्पोज किए हैं लोक अदालत में, लोगों ने विड्रॉ भी कर लिया है। नोडल ऑफिसर्स वगैरह या कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ को भी एक डायरेक्शन दिया गया है कि जहाँ मामले आप पर्सनल हियरिंग दे के भी ये मैटर सुलझा सकते हैं तो वहीं लेवल पे सुलझा दीजिए। रिप्रेजेंटेशन करते हैं, आर्बिट्रेटर का एक नया भी आर्बिट्रेशन क्लॉज डाल दिया हमने एग्रीमेंट में, तो आर्बिट्रेटर अपॉइंट होती है। और arbitration is a very fast process, जहाँ कोर्ट में ज़्यादा टाइम लगता है, आर्बिट्रेशन में काफ़ी मामले हमारे अभी सेटल हो रहे हैं।
मैम, लीगल कैडर के कर्मियों तथा अधिकारियों के लिए करियर ग्रोथ के बारे में हमें बताइए।
ये जो एग्जीक्यूटिव्स के लिए एंड नॉन एग्जीक्यूटिव्स के लिए, मतलब अपनी मैनेजमेंट में बहुत ही एक अच्छा कदम उठाया है कि दोनों ये जो पार्ट्स है एग्जीक्यूटिव दोनों को मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म मिला है ईडी तक के एग्जीक्यूटिव्स के लिए और नॉन एग्जीक्यूटिव्स के लिए भी। वेरी रिसेंटली जो लीगल इंस्पेक्टर्स के लिए जो एक स्टैग्नेशन आ गया था उसमें हमने मॉडिफाई कर लिया, उसमें ए बी सी ऐसा चार लेवल बना लिए, मतलब सीनियरिटी के हिसाब से उनको प्रमोट कर दिया। तो that is मतलब motivation to them because they are also law graduate qualified. अभी जैसे हम लोग लैंड एक्वायर करते हैं तो आजकल पढ़े लिखे लैंड हाउसेज है, तो हम लोगों ने मतलब स्पेशली Legal Department के लिए जो स्पेसिफिक लॉ ग्रेजुएट्स है उन लोगों के लिए एक एग्ज़ाम कंडक्ट किया। एग्ज़ाम में जो बच्चे पास हो गए उनको हम लोग लीगल इंस्पेक्टर करके सिलेक्ट कर रहे हैं। उनको एक मोटिवेशन लगता है कि मैं, मेरा जो नॉलेज है वो कहीं यूज़ हो रहा है, वर्क सेटिस्फैक्शन।
मैम, आप लंबे समय तक प्रैक्टिसिंग लॉयर रही और फिर आपने कोल इंडिया की सर्विसेज को ज्वाइन किया, इस बारे में आप हमें क्या बताना चाहती हैं?
I feel I am so lucky कि मैंने प्रैक्टिस की, वो सारा एक्सपीरियंस जो मेरा रहा वो मैं अपने ही फील्ड में रह के और अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकती हूँ। चूँकि मेरे को सारे कोर्ट्स मालूम हैं, कोई रुकावटें नहीं आती है, तो नेचुरली वो दैट मेरा एक्सपीरियंस है वो मेरे डे टू डे लाइफ में, इवन माय डिपार्टमेंट में और सारे एग्जीक्यूटिव्स को भी मैं वैसे गाइड करती हूँ। तो मुझे खुशी होती है, सेटिस्फैक्शन मिलता है कि वो मेरी नॉलेज का मैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए और शेयरिंग करके हेल्पफुल है।
मैम, हमारे WCL परिवार के लिए आप क्या संदेश देना चाहती हैं?
मैं सारे मतलब WCL परिवार को यही एडवाइस करूँगी कि जहाँ कुछ भी फ्रिक्शन है, डिस्प्यूट है, तो पहले तो निगोसिएशन इज़ मस्ट। निगोसिएशन करिए, बहुत सारे मामले सुलझ सकते हैं। तो आपको कोर्ट में हर चीज़ में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मतलब देर आर वेरियस फोरम्स, अपने यहाँ मैनेजमेंट से आप बात कर सकते हैं, कंसिलिएशन कर सकते हैं, रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं और अपना जो भी व्यू है वो एक्सप्रेस करना बहुत ज़रूरी रहता है। अननेसेसरी एनिमिटी मन में रख के लिटिगेशन बढ़ाना, कोर्ट की चक्कर काटना, अननेसेसरी टाइम, पैसा, रिलेशन खराब होता है, कहीं ना कहीं डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो व्हाट आई विल सजेस्ट कि आउट ऑफ कोर्ट अगर आपका मामला सुलझ सकता है तो don't go to the court. ये मतलब it creates very bad image of the organisation and आपका भी, because you are also a part of organisation.
Ma'am, आज के इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ उपस्थित हुए, आपने हमारे WCL परिवार के सदस्यों के साथ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी साझा की, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं।
जी, आभारी।
नमस्कार मैम।
I am really thankful कि ये एक नई पहल है। देखिए, मैं being a legal officer from the legal department, right to expression तो सबको है, लेकिन there should be one platform जहाँ कॉन्फिडेंटली कोई बात कर सके आपसे। It is very good forum, very good awareness भी है और सबको एक लिबर्टी है राइट टू एक्सप्रेशन। मतलब इन रियल सेंस आपका जो constitutional fundamental right under article 19 है कि right to expression, that is really awarded, gifted by the management. I am very much happy और great contribution for building a image of organisation.
Thank you ma'am. साथियों, आपने WCL संवाद कार्यक्रम को खूब सराहा, ढेर सारा प्यार दिया। इस कार्यक्रम को और अच्छा बनाने के लिए हम आपके सुझाव निरंतर आमंत्रित करते हैं। नमस्कार।